नमस्कार, प्रणाम, गोड़ लागतानी और और हार्दिक अभिनंदन करतानी, स्वागत करतानी काव्यांजलि में। मित्रों, एक बार क्या हुआ कि एक राजा को किसी आदमी पर गुस्सा आया। उसने मंत्री को बुलाया और कहा कि इस आदमी को सजा दो। तो मंत्री ने बोला कि ठीक है, पाँच साल के लिए इसे जेल में डाल देते हैं। बोले नहीं नहीं, बहुत गुस्सा हूं, इसको और बड़ी सजा दो। बोला ठीक है राजन, दस साल के लिए जेल में डाल देते हैं। बोला नहीं, मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा हूं, इसको और बड़ी सजा दो। तो बोला ठीक है, ऐसा करते हैं कि इसको उम्र कैद दे देते हैं। बोला मैंने कहा ना कि कोई बड़ी सजा दो, बड़ी सजा, तो फांसी दे दूं? बोला नहीं, और बड़ी सजा। बोला अजीब बात है राजन, फांसी से बड़ी, इससे बड़ी सजा क्या होगी? <laughs> बोले ये जो आदमी है वो कवि है, तो ऐसा करो कि जब ये काव्य पाठ करे तो तुम लोग आपस में बात करने लगना, इसकी कविता मत सुनना। तो मेरे राजाओं, मेरे दर्शकों, आप सबसे ये आग्रह है कि इन कवियों को सुनिए, एंजॉय कीजिए, हंसिए मुस्कुराइए, क्योंकि आप हंसेंगे तो धरती आपकी और आसमान आपका, और अगर आप रोएंगे तो इस दुनिया में कोई भी कपड़े की ऐसी मील नहीं बनी है जहां वो रुमाल बनता है जो आपके आंसू पोंछ सके। इसीलिए इस काव्यांजलि में हम हंसने हंसाने का काम और कविता सुनाने का काम करते हैं। तो मेहमान जो आपको हंसने हंसाने वाले हैं आज शिरकत कर चुके हैं। आइए देखते हैं कि वो कौन हैं। और सबसे पहले मैं बुलाता हूं गाजीपुर डेढ़गांवा से आई एगो हास्य व्यंग के कवि, जेकर किताब बा बिहान होई कहिया या कैसे चली संसार, अजे पूर्वांचल में अपना हास्य व्यंग खातिर बहुत ही लोकप्रिय बा। उनका नाम बा विनय बबुरंग। जोरदार ताली के साथ विनय जी के स्वागत करें। आए आए आए। प्रणाम।
हाँ प्रणाम प्रणाम धराम कुल ठीक बा।
का हाल चाल बा? बढ़िया बा।
ठीक बा, बरसता गहूँ सरता।
जी।
हाँ, अभी का कहल जाओ।
चली का का बरसता, का का सड़ल बा रुआ ए उम्र तक ओकरा के कविता में सुनल जाई। अपन आसन ग्रहण करी।
ठीक ठीक।
विनय बबुरंग जी। और विनय जी के बाद अब हम एगो खूबसूरत शायरा, जेकर आवाज भी खूबसूरत बा, जेकरा के सुकंठ कवित्री कहल जा सकेला, वो गाजीपुर गहमर से आइल बाड़ी और उनका नाम बा सुप्रिया सबनम।
का हाल बा?
अच्छे है। और आप?
हम एकदम मस्त बानी। काव्यांजलि के महफिल में और स्वागत बा। रुआ प्यार पर और श्रृंगार पर लिखे नी सुप्रिया, त कुछ लोग कहेला कि जौन कवि भोगेला अ, उहे लिखेला, ओकरा रचना में आवेला। त रुआ प्यार क के लिखे नी कि लिख के प्यार करनी?
लेकिन जोन जो भी चीज़ देख लो उ अगर अच्छा लग गइल तो ओपर लिखा जाला।
वाह कमाल। ऐसन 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 कमाल शायर के पास ही हो सकेला, शायरा के पास हो सकेला, कवि के जी जौन देखे ओकरा के उतार लेवे। बहुत बहुत स्वागत बा सुप्रिया। चलिए बैठिए। और अब हमनी के बीच एगो ऐसन गजलकार बानी जे कि एह जिंदगी के जिजीविषा के, कर्मठता के, तमाम चुनौती के, रोजमर्रा के जिंदगी के एक छोट छोट चीज के, छोट छोट मंजर के अपना गजलन में उतरले बानी। ऐसन फनकार जे कि सिर्फ हिंदुस्तान ना, दुनिया के तमाम देश, अमेरिका, यूरोप के अ, देशन में जाके भारत के प्रतिनिधित्व कैले बानी कविता के क्षेत्र में। आकाशवाणी दिल्ली के निदेशक रहल बानी डॉक्टर Laxmi Shankar Bajpai. कैसे हैं आप?
बिल्कुल बढ़िया, अब और बढ़िया हो गए।
वाह।
आपसे मिलके।
चलिए, सौभाग्य है मेरा। लेकिन अब तो आप आकाशवाणी से सेवानिवृत्त हो गए हैं, तो अभी ए, ए, क्या कर रहे हैं आजकल क्या कर रहे हैं?
यही कर रहे हैं जो आपके पास आके कर रहे हैं।
<laughs> बहुत बहुत स्वागत आज तो चलिए काव्यांजलि में अब सीधे काव्य पाठ शुरू करता नहीं।
धन्यवाद।
वाजपेयी जी की शेर से ही वहाँ के आमंत्रित करता नहीं कि हम तो अभिशापों से वरदान जुटा लेते हैं, गम से भी खुशियों के सामान जुटा लेते हैं, गम से भी खुशियों के सामान जुटा लेते हैं। और वो जो मनहूस हैं रो रो के वो जीते होंगे, वो जो मनहूस हैं रो रो के वो जीते होंगे, हम तो आंसू से भी मुस्कान जुटा लेते हैं। डॉक्टर Laxmi Shankar Bajpai.
बहुत बहुत धन्यवाद मनोज जी। गज़ल का मतला यूं है ये अपने दिल में जो सारे Gamon ki Rajdhani है। ये सब कवियों के लिए, ये भी बात सब कवियों के लिए है। ये अपने दिल में जो सारे Gamon ki Rajdhani है, ज़माने भर के गम ढोना, ज़माने भर के गम ढोना मेरी आदत पुरानी है। ये अपने दिल में जो सारे। और शेर सुनिएगा, आज के दौर की एक दुविधा देखिए।
अड़े हैं जिद पे बच्चे गांव का घर बेच देने को, अड़े हैं जिद पे बच्चे गांव का घर बेच देने को, वो तड़पे है पिता माँ की यही अंतिम निशानी है, ये अपने दिल में जो सारे।
क्या बात, बहुत बढ़िया।
और शेर सुनेगा, करो महसूस उस रब को उधर आकाश को देखो, करो महसूस उस रब को उधर आकाश को देखो, वो कैसी शख्सियत होगी, वो कैसी
क्या
शख्सियत
शख्सियत होगी, ये चादर जिसने तानी
तानी
नहीं है,
है,
है।
वाह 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 रे बालचीत,
ये अपने दिल में जो
क्या बात है, क्या बात है, वाह!
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
सारे Gamon ki Rajdhani
क्या बात,
धानी है।
है। और एक सादा सा शेर यूं है, असलियत आदमी की कब पता चलती है चेहरे से, असलियत आदमी की कब पता चलती है चेहरे से, जुबां फौरन बताती है, जुबां फौरन
हाँ
सही है।
बताती है, वो कितना खानदानी है, ये अपने दिल में जो सारे।
<laughs> सही है। बहुत बढ़िया।
और एक शेर और याद आ रहा है इसमें, हवस के दायरे लेकिन कहाँ फिर भी सिमटते हैं, हवस के दायरे लेकिन कहाँ फिर भी सिमटते हैं, पता तो सबको है इतना, पता तो सबको है इतना, ये दुनिया आनी जानी है, ये अपने दिल में जो सारे।
नहीं है, क्या बात है, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
और आखिरी शेर गजल का, ये हंसते फूल ये गाते परिंदे झूमती फसलें, ये हंसते फूल ये गाते परिंदे झूमती फसलें, अब उसका नाम जो भी हो, अब उसका नाम जो भी हो, उसी की मेहरबानी है, ये अपने दिल में जो सारे Gamon ki Rajdhani है, ज़माने
क्या बात, नहीं है, क्या बात।
बहुत ही बढ़िया।
भर के गम ढोना मेरी आदत पुरानी है, ये अपने दिल में जो सारे।
वाह वाजपेयी साहब, रुआ विधाता छंद में ये गजल सुनौनी हम और बहुत ही आशावादी चित्र लेकर जिंदगी से लड़े वाला ये शेर अलग कुछ शेर हम देता नहीं।
स्वागत।
अ, केवल हम बाहर हुए रही राउर हम धुन बदलाता नहीं।
हाँ।
कि कहानी के तरे पूरा करी।
हाँ।
क्या बात।
कहानी के तरे पूरा करी रउए बताइना।
क्या बात है।
कहानी के तरे पूरा करी रउए बताई ना बनाई छत जो आपन त ढहे भीत लागेला।
वाह वाह वाह।
किसानन का चेहरा आज कितना मनहूस बा, पढ़ल लिखल घर घर में बेटा ना खुश बा आ खेती आ नौकरी क दुइये गो दुश्मन आज खेतन में मूस आ दफ्तर में घूस बा।
क्या बात है।